hlo friends, आपका स्वागत है हमारे चैनल physics with pragya में। तो आप देख सकते हैं आज का आपका जो टॉपिक है वो क्या है, हमने लिया है प्रकाश वैद्युत प्रभाव। टॉपिक आपका है प्रकाश वैद्युत प्रभाव। क्या होता है प्रकाश वैद्युत प्रभाव, इसकी डेफिनेशन क्या होती है और प्रकाश वैद्युत प्रभाव के नियम कौन-कौन से हैं, सब कुछ आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं। ठीक है, तो बिना टाइम वेस्ट किए स्टार्ट करते हैं प्रकाश वैद्युत प्रभाव की डेफिनेशन। ठीक है, तो डेफिनेशन क्या बोल रही है, जब किसी धातु की सतह पर, कहाँ पर, धातु की सतह पर एक निश्चित आवृत्ति से, मतलब आवृत्ति एक निश्चित आवृत्ति जैसे होती है ना, उससे अधिक की प्रकाश किरणों को आपतित कराया जाए तो कैसी आवृत्ति, जैसे हम आपकी कमरे में बल्ब होता है, ठीक है, उसकी आवृत्ति निश्चित है कि वो कमरे को ही प्रकाशित करेगा, लेकिन अगर हम उसमें हाइलोजन लगा दें तो हाइलोजन में क्या होता है, तीव्र प्रकाश होता है, बहुत अधिक प्रकाश होता है, तो क्या करेगा, कमरे से बाहर जाने लगता है। ठीक, मतलब कि उसका जो प्रकाश होता है कमरे से बाहर जाने लगता है, वो ठीक वही घटना है जब किसी धातु की सतह पर एक निश्चित आवृत्ति से अधिक की आवृत्ति की, हैलोजन जैसे लगा रहे थे ना, अधिक आवृत्ति की प्रकाश किरणों को आपतित कराया जाता है। कहाँ पर आपतित कराया जाता है, धातु की सतह पर। निश्चित आवृत्ति से अधिक प्रकाश किरणों को धातु की सतह पर आपतित कराएं तो होगा क्या, होगा क्या, धातु की सतह पर इलेक्ट्रॉनों का क्या होने लगता है, उत्सर्जन होने लगता है। जब निश्चित आवृत्ति से अधिक प्रकाश किरणों को आपतित कराएंगे तो धातु की सतह पर क्या होगा, इलेक्ट्रॉनों का उत्सर्जन होने लगता है, मतलब इलेक्ट्रॉन निक-, उसमें से निकलने लगते हैं। इसी घटना को हम क्या कहते हैं, आपका प्रकाश वैद्युत प्रभाव कहते हैं। एक बार फिर से इसकी डेफिनेशन देख लेते हैं। जब किसी धातु की सतह पर एक निश्चित आवृत्ति से अधिक की प्रकाश किरणों को आपतित करते हैं तो इलेक्ट्रॉनों का उत्सर्जन होने लगता है। इस घटना को प्रकाश वैद्युत प्रभाव कहते हैं। ठीक है, प्रकाश वैद्युत प्रभाव के कुछ नियम हैं, तो चलिए स्टार्ट करते हैं प्रकाश वैद्युत प्रभाव के नियम। प्रकाश वैद्युत प्रभाव के कुछ नियम निम्नलिखित हैं। तो फर्स्ट नियम क्या बोल रहा है आपका, धातु के पृष्ठ पर, धातु की सतह पर से उत्सर्जित इलेक्ट्रॉन की अधिकतम गतिज ऊर्जा, धातु के पृष्ठ से उत्सर्जित इलेक्ट्रॉन की अधिकतम गतिज ऊर्जा आपतित होने वाले प्रकाश की तीव्रता के क्या होता है, अनुक्रमानुपाती यानी बराबर होता है। मतलब कि प्रकाश जो धातु के पृष्ठ से उत्सर्जित इलेक्ट्रॉन की जो गतिज ऊर्जा है के, आपतित होने वाले प्रकाश की तीव्रता के क्या होता है, अनुक्रमानुपाती मतलब बराबर होता है। ठीक, गतिज ऊर्जा के आपतित प्रकाश बराबर होता है या अनुक्रमानुपाती होता है। ठीक, ये बात हुई फर्स्ट नियम के बारे में। तो सेकंड नियम इसका क्या है, तो चलिए उसको भी देख लेते हैं। स्टार्ट करते हैं इसका सेकंड नियम। तो सेकंड नियम क्या बोल रहा है, धातु की सतह से, धातु की सतह से उत्सर्जित इलेक्ट्रॉन की अधिकतम गतिज ऊर्जा आपतित प्रकाश की आवृत्ति बढ़ाने पर बढ़ती है। गतिज ऊर्जा आपतित प्रकाश बराबर थे, ठीक है, अनुक्रमानुपाती थी इनकी तीव्रता, तो इनकी अगर हम आवृत्ति को बढ़ाएं दोनों की तो क्या होगी, अगर प्रकाश की आवृत्ति बढ़ाने पर क्या होती है, बढ़ जाती है। ठीक है, जैसे उसकी गतिज ऊर्जा बढ़ेगी तो आपतित प्रकाश की आवृत्ति भी बढ़ेगी। ठीक, अब देखते हैं, ये बात हुई सेकंड नियम के बारे में, तो थर्ड नियम इसका क्या है उसको भी देख लेते हैं। तो ये हुई बात इनके सेकंड नियम के बारे में कि आपतित प्रकाश की आवृत्ति बढ़ाने पर बढ़ती है। थर्ड है किसी प्रकाश वैद्युत उत्सर्जन का नियम क्या कहता है? किसी प्रकाश वैद्युत उत्सर्जन का नियम यह कहता है कि धातु की पृष्ठ की सतह से, किसी धातु के पृष्ठ पर आपतित प्रकाश को हम आपतित करा रहे थे, इलेक्ट्रॉन का उत्सर्जन हो रहा था, तो धातु की पृष्ठ की सतह से के प्रकाश से इलेक्ट्रॉन के उत्सर्जन की जो दर होती है, धातु की पृष्ठ की सतह से प्रकाश इलेक्ट्रॉन उत्सर्जन की दर धातु की सतह पर आपतित होने वाले प्रकाश की तीव्रता के क्या होती है, अनुक्रमानुपाती होती है। ठीक, मतलब कि नियम स्पष्टता यही है कि जो प्रकाश इलेक्ट्रॉन उत्सर्जन की जो दर है वो आपतित प्रकाश की तीव्रता के अनुक्रमानुपाती होती है। ये इसका थर्ड नियम है। फर्स्ट नियम आपने देखा कि अनुक्रमानुपाती होती थी आपतित प्रकाश और उत्सर्जन, प्रकाश उत्सर्जन, और सेकंड नियम क्या था, आवृत्ति बढ़ाने पर बढ़ रही थी, और प्रकाश उत्सर्जन का नियम ही यही है कि प्रकाश इलेक्ट्रॉन उत्सर्जन की दर, दर आपतित होने वाले प्रकाश की तीव्रता के क्या होता है, अनुक्रमानुपाती होता है। तो अगर आपको प्रकाश वैद्युत प्रभाव समझ में आया, इसके नियम समझ में आया, तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, जिससे हम इसी तरह के इंपॉर्टेंट वीडियोस आपके लिए लाते रहें। Thank you for watching this video. मिलते हैं नेक्स्ट टॉपिक पे।